नमस्कार, INBCN NEWS के डॉक्टर डॉट कॉम इस कार्यक्रम में मैं क्षितिजा देशमुख आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हमारे साथ है हमारे स्पेशल गेस्ट जो डॉक्टर धीरज गुप्ता, जॉइंट रिप्लेसमेंट एंड आर्थोपेडिक सर्जन हैं ये केयर हॉस्पिटल से। हम इनसे, इनके बा-, इनसे जानेंगे कि घुटने की जो जिस तरह के दर्द है या घुटने से जुड़ी बीमारियाँ हैं, आ, या हड्डियों से जुड़ी बीमारियों के बारे में हम इनसे जानकारी लेंगे। आ, बहुत बहुत स्वागत है सर आपका इस कार्यक्रम में।
नमस्कार।
सर, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि जोड़ों के घिसने से जो दर्द होता है उसका उचित इलाज जो क्या है?
जोड़ मतलब जो जॉइंट्स हैं शरीर के, आ, उसमें से घुटना, कोहनी, कंधा, कूल्हे का जॉइंट, किसी भी जॉइंट के घिसने का उचित इलाज जो है वो कुछ अलग-अलग तरीके से, आ, हमें समझना होगा। सबसे पहली बात तो जो जॉइंट घिसा है वो किस कारण से घिसा है। किस, किसी किसी केस में कुछ पुरानी हड्डी की चोट होती है या कुछ ऐसी बात की किसी को शिकायत होती है, खून में, रक्त में ऐसी शिकायतें होती हैं जिसकी वजह से जॉइंट की जो कवरिंग है, जो उसकी जो शॉक एब्जॉर्बर है, वो धीरे-धीरे घिसना चालू हो जाता है। अगर वह प्रॉब्लम है तो पहले हमें उसका जो रूट कॉज है, उसका जो एक्चुअल कॉज है, उसका इलाज करना होता है। अब अगर जोड़ मान लीजिए घिस गया है तो उसके बाद हमारे पास जो इलाज की संभावना है वो शुरू होती है पहले कि व्यायाम, मतलब फिजियोथेरेपी, कुछ दवाइयाँ, कभी-कभी कुछ ऐसे इंजेक्शन्स, अभी खासकर कुछ नए तरह के इंजेक्शन आए हैं जो जॉइंट के अंदर का फ्लूइड या जो ऑयल है जो सूख जाता है उसको रिप्लेस करने का काम करते हैं, तो उसे भी एक तरह से हम लोग ट्राई कर सकते हैं। कुछ स्थितियां ऐसी होती हैं कि अगर एक सीमा के बाहर, मान लीजिए चार स्टेज होती हैं जोड़ों के घिसने की, लेकिन अगर तीसरी स्टेज या चौथी स्टेज में पहुंच जाए तो फिर व्यायाम, इंजेक्शन या केवल दवाई से इसका इलाज करना संभव नहीं होता है। ऐसी स्थिति में कभी-कभी हमें शल्य क्रिया भी करनी पड़ती है।
बिल्कुल। अ, खेलकूद के दौरान लगने वाली जो चोटें रहती है उसका इलाज किस तरह से किया जाना चाहिए, क्या बताओगे?
खेलकूद की जो चोट, चोटें हैं वो एक्चुअली एक बहुत ही वास्ट सब्जेक्ट है। आ, क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी, हर एक की जो स्पेसिफिक एक तरीका होता है खेलने का, उसकी चोटें भी अलग होती है। जैसे फास्ट बॉलर में शोल्डर का प्रॉब्लम बहुत कॉमन होता है। जो लोग फुटबॉल खेलते हैं उसमें घुटने के लिगामेंट्स बहुत कॉमनली टूटते हैं। तो सबसे पहला काम तो होता है कि हमारे देश में पहले खेलों को, खेल कूद को बहुत ज़्यादा प्रोत्साहन नहीं मिलता था। अभी पिछले समय में कुछ ऐसी पिक्चरें आई हैं, समाज में भी जागृति हुई है, जैसे दंगल, सुल्तान, चक दे इंडिया, ऐसी कई चीज़ें हुई हैं जिसके बाद लोगों में कॉम्पिटिटिव स्पोर्ट लेने की एक प्रेरणा जागी है समाज में। और उसके बाद जब कभी ऐसी खेलकूद के दौरान कोई चोट लगती है तो किसी खिलाड़ी का करियर ख़राब ना हो, इसके लिए सबसे पहले महत्वपूर्ण है कि वह अगर कोई चोट लगती है तो पहले वहाँ पर आइस लगाए, बर्फ़ लगाए, बर्फ़ लगा के उस चीज़ को, उस जॉइंट को या उस हड्डी को जो टूट, जिस पे चोट लगी है उस जगह पे कोई हिलाए डुलाए ना, और सबसे नज़दीकी जो भी उनके कोई स्पोर्ट्स मेडिसिन सर्जन है, क्योंकि स्पोर्ट्स मेडिसिन या स्पोर्ट्स सर्जरी जो है वो एक अपने आप में एक अलग ही साइंस है, तो साधारण ज़रूरी नहीं कि साधारण ऑर्थोपेडिक सर्जन को इसका आइडिया हो, तो जो भी एक स्पोर्ट्स सर्जन है माना हुआ उनके पास जाके उन्होंने वो कंसल्टेशन लेना चाहिए, वही विशेषज्ञ इसका उचित इलाज बता सकते हैं।
बिल्कुल, जोड़ों को घिसने से रोकने के कौन से उपाय क्या है, तो क्या बताओगे?
आ, ये आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा। जोड़ों का घिसना मतलब उसको रोक देना, उसकी प्रिवेंशन, उसकी रोकथाम एक सबसे अच्छा तरीका है किसी भी महंगे और बहुत ही कठिन इलाज से गुजरने के बदले। तो जैसे कि आपके जो जोड़ हैं वो एक तरीके से आपकी संपत्ति है, जैसे आप अपनी संपत्ति को सहेजते हैं वैसे ही जोड़ों को सहेजना चाहिए। नियमित रूप से व्यायाम करना, मोटापे से बचना, जो खाना है उसमें जंक फूड के बदले न्यूट्रिशियस फूड, अच्छा पौष्टिक आहार लेना, रेगुलर एक्सरसाइज करना और ऐसी किसी एक्टिविटीज से बचना जो आपको आपके जोड़ को घिसती है। जैसे बिना प्रॉपर ट्रेनिंग के अगर आप एक्सरसाइज करने जिम में अचानक चले जाते हैं तो बहुत चांसेस है कि जॉइंट्स बहुत फास्ट घिसते हैं। तो एक्चुअल मसल की स्ट्रेंथनिंग करके एक अच्छे ट्रेनर के अंडर गाइडेंस लेके आपने अगर ये काम किया तो आपको जोड़ के घिसने की प्रॉब्लम नहीं होगी। साथ ही साथ कैल्शियम और ऐसे विटामिन जो अच्छी सब्जियों में, फल फलों में मिलते हैं, वो अगर आप रेगुलर लेते हैं तो जोड़ों के घिसने की समस्या धीमी होती है या जिस घिसने से रुक जाते हैं।
बिल्कुल, हड्डियों में कैल्शियम की मात्रा कम हो तो कौन सी बीमारियों को मतलब हमें ये करना पड़ता है, फेस करना पड़ता है, या कौन सी समस्याएं होती है?
हाँ, आप जिसको बोल रहे हैं वह बीमारी को मेडिकल लैंग्वेज में ऑस्टियोपोरोसिस कहा जाता है। ऑस्टियोपोरोसिस एक ऐसी समस्या है जो उम्र बढ़ने के साथ साथ हर व्यक्ति में हड्डियों में थोड़ा सा कैल्शियम का रिसाव होता है। तो एक समय के बाद जब वो हड्डी का कैल्शियम 30% से और भी कम हो जाता है जो पहले यंग एज में था, तो उन्हें फिर फ्रेजिलिटी फ्रैक्चर्स मतलब हड्डी कमज़ोर होने की वजह से जल्दी फ्रैक्चर होने की संभावना है। मांसपेशियों में भी ताकत कम हो जाती है क्योंकि हड्डियां अंदर से उतनी स्ट्रांग नहीं रहती, तो लेथार्जी मतलब थका थकान या थकावट जल्दी लगना, ये सब समस्याएं होती हैं। ऐसे समय में जब भी कभी ऑस्टियोपोरोसिस या हड्डियों में कैल्शियम की कमी है तो आपने एक उचित ऑर्थोपेडिक सर्जन या ऑर्थोपेडिक डॉक्टर के पास जाके इसकी सलाह लेनी चाहिए। हो सकता है शुरुआती इसमें केवल कैल्शियम सप्लीमेंट से काम हो जाए, लेकिन अब कई ऐसी अच्छी नई नई दवाइयाँ आ गई है, कुछ नेजल स्प्रे भी आए हैं जिससे आपके अंदर जो कैल्शियम का रिसाव होता है उम्र की वजह से वो रिसाव रुक जाता है। तो ऐसी दवाइयों से हड्डियों से कैल्शियम ख़त्म नहीं होता, उल्टा हड्डियों में जमा ही रहता है और आपको वो तकलीफ होने से बच जाती है।
बिल्कुल, बहुत अच्छी जानकारी जो है आपने हमारे दर्शकों को दी है।
एक आखिरी सवाल मेरा है कि आज की जो मतलब ज़िंदगी है, सबका लाइफ जो है पूरा लाइफस्टाइल जो है भाग दौड़ भरा मतलब हो चुका है, तो ऐसे में जोड़ों के दर्द या जोड़ों के घिसने के लिए मतलब कैसे उसको रोक सके, कैसे डाइट फॉलो करे, किस तरह का आ, मतलब एक्सरसाइज किया जा सके, क्या बताना चाहोगे आप?
हम्म। एक हेल्दी लाइफस्टाइल जो है वही आपको पूरी तरह से स्वस्थ रख सकती है, जिसमें जोड़ों की भी हेल्थ जो है, जोड़ों का स्वास्थ्य जो है वह भी उसी में इंक्लूड होता है। हेल्दी लाइफस्टाइल में सारी चीज़ें आती हैं, उचित डाइट जिसमें कहा गया है कि जंक फ़ूड कम से कम खाना, शुगर वाली या फिर रिफाइंड शुगर वाली चीज़ें कम से कम लेना, और हरी सब्जियाँ, फल और अनरिफाइंड जो फूड है, जैसे कि शक्कर के बदले आप गुड़ ले लीजिए अगर आपको मीठा खाना है तो, मैदे के बदले आप जो प्रॉपर आटा है उसका आप प्रयोग करें। तो ये चालू होता है डाइट से। फिर एक्सरसाइज, अब जैसे घुटने के जोड़ का सबसे ज़्यादा समस्याएँ मानी गई हैं, तो नॉन इम्पैक्टिंग एक्सरसाइज मतलब ऐसे व्यायाम जो ज़मीन से टकराने ना दें, मतलब दौड़ना और जॉगिंग से ज़्यादा बेहतर है कि आप साइकिलिंग और स्विमिंग करें। इससे आपके जो घुटने की हेल्थ है वो ज़्यादा अच्छी रहती है। और इसके अलावा आपको नियमित रूप से योगासन और ऐसे व्यायाम करने चाहिए जिससे जोड़ों का लचीलापन बना रहे। अगर जोड़ लचीले बने रहेंगे तो उनमें चोट लगने की या उनके घिसने की संभावना कम रहेगी।
डॉक्टर, आपने जो है आपकी डिग्री जो है इंग्लैंड से ली है, इंग्लैंड में आपने करीब 11 साल बिताए हैं, तो इस दौरान आपने बहुत मतलब वेरियस पेशेंट देखे होंगे और जिसके बाद आप इंडिया आए, इंडिया में भी आप प्रैक्टिस कर रहे हो, तो यहाँ और वहाँ के प्रैक्टिस में या यहाँ के मरीज़ों में वहाँ के मरीज़ों में क्या बदल या क्या फ़र्क आपको महसूस होते हैं, क्या बताओगे?
मैंने काफ़ी समय मतलब अपना पोस्ट ग्रेजुएशन तो भारत में किया है, लेकिन उसके आगे की और पढ़ाई और बहुत सारी बहुत सारा समय मैंने प्रैक्टिस यूके में प्रॉपर लंदन में किया है। दोनों में अंतर तो ऐसा है कि पेशेंट तो हर जगह होते हैं, लेकिन जो हेल्थ केयर सिस्टम है वो दोनों में काफ़ी अंतर है। जैसे कि इंग्लैंड में या किसी भी विकसित देश में वहाँ पर एक प्रोटोकॉल बेस्ड ट्रीटमेंट होता है कि मान लीजिए अगर कोई हड्डी टूटती है तो एक प्रोटोकॉल है, तो आप इंग्लैंड के किसी भी कोने में चले जाइए, अगर वहाँ हज़ार हॉस्पिटल हैं तो हज़ारों हॉस्पिटल में आपको एक सिंगल रिप्रोड्यूसिबल तरीके का इलाज होगा। मतलब अगर आपकी पैर की हड्डी टूटती है तो चाहे आप लंदन में हो, चाहे आप स्कॉटलैंड में हो, चाहे आप किसी भी कोने में हो, किसी गाँव के अंदर भी किसी हॉस्पिटल में हो, तो वही इलाज आपको सेम इलाज मिलेगा। इसके कंपैरिजन में अपने देश में उसका कारण शायद यह है कि प्रोटोकॉल बेस्ड या अभी भी हमारी मेडिकल एजुकेशन जो है वो सीढ़ी दर सीढ़ी प्रगति कर रही है, अभी उस स्थिति में एक विकसित देश में जो होता है वैसी नहीं है। तो उस वजह से यहाँ पर एक जो एक्सपीरियंस बेस्ड ट्रीटमेंट है कि अगर मान लीजिए मैंने जहाँ पर पढ़ाई की है, मेरे टीचर्स ने जहाँ जो पढ़ाया उन और मैंने जो देखा वो देख के मुझे जो सही लगता है वो मैं करता हूँ। बजाय इसके विदेशों में वो प्रोटोकॉल बेस्ड होता है, जो एविडेंस है, जो रिसर्च है, रिसर्च के द्वारा जो चीज़ प्रूव हो गई कि इस तरह की प्रॉब्लम का ये इलाज होना चाहिए, पूरे देश में पूरे विश्व में ये इलाज होना चाहिए, वह इलाज वहाँ पर प्रैक्टिस किया जाता है।
हम्म।
तो ये एक बहुत बड़ा अंतर है। और इसी की वजह से जैसे आपने कुछ घुटने की चोट के बारे में पूछा था या घुटना घिसने के बारे में पूछा, तो ये एक बहुत बड़ा अंतर मैंने देखा है कि इंग्लैंड में, विकसित देशों में जब कभी ऐसी प्रॉब्लम होती है तो शुरुआती ट्रीटमेंट को इग्नोर नहीं किया जाता है। शुरुआती ट्रीटमेंट जो एक प्रोटोकॉल है वो ये है कि फिजियोथेरेपी जो करीब छः महीना, एक साल, डेढ़ साल दी जाती है। फिर ऑर्थोबायोलॉजिक्स ट्रीटमेंट, मतलब कुछ ऐसे इंजेक्शन जो घुटने को फिर से चिकनाई दे देते हैं, फिर से एक तरह से जैसे मशीन ड्राई होगी तो ऑयलिंग करनी होती है, वैसे घुटने की ऑयलिंग फिर से करने वाले इंजेक्शन, तो वो एक स्टेप वाइज ट्रीटमेंट पे जाते हैं। आ, मैं आलोचना नहीं करूंगा, लेकिन होता यह है कि हमारे देश में जब से मैंने यहाँ आके देखा है तो कई बार ये होता है कि पेशेंट को पहले ही स्टेप में जब वो डॉक्टर से मिलते हैं तो शल्य क्रिया की सलाह पहले बार ही दे दी जाती है, जो कि आवश्यक हो सकती है, लेकिन उसके पहले सारे और इलाज ये सब ट्राई कर लेना चाहिए, इसके बाद ही हम लोगों ने शल्य क्रिया के बारे में बात करनी चाहिए। दूसरी एक बहुत बड़ी अंतर है कि विदेशों में शल्य क्रिया के पहले व्यायाम जो है फिजियोथेरेपी वो तीन से छः महीना लगातार कराई जाती है, इस उद्देश्य से कि मसल्स जो हैं वो स्ट्रांग हो जाएं। मैंने यहाँ पर बहुत कम बार ये देखा है कि नी रिप्लेसमेंट या घुटना बदलने या हिप रिप्लेसमेंट के पहले कोई डॉक्टर जो है वो बोलेगा कि तीन महीने आप व्यायाम करिए, उसके बाद मेरे पास आइए, फिर मैं सर्जरी करूँगा। मैंने ये परिवर्तन करने की कोशिश की है, हमारी प्रैक्टिस में मैं कोशिश करता हूँ एक पॉजिटिव काउंसलिंग करके कि भले ही मेरी तुरंत आय ज़्यादा बढ़ेगी अगर मैं कल ही ऑपरेशन कर दूं, लेकिन रिजल्ट ज़्यादा अच्छे तब होंगे जब मैं इस घुटने को तीन महीना छः महीना कड़ी से कड़ी मेहनत करवा के फिजियोथेरेपी करवाऊं और उसके बाद ऑपरेशन करूं, तो ऑपरेशन का रिजल्ट कई गुना अच्छा आता है। तो ये एक छोटी सी चीज़ है, लेकिन पेशेंट की लाइफ में बहुत बड़ा डिफरेंस ये क्रिएट करती है। ये डिफरेंसेस इस तरह के छोटे मोटे डिफरेंस मैंने नोट किए हैं।
जॉइंट रिप्लेसमेंट की जो सर्जरी होती है उसमें जो हम देखते हैं कि पेशेंट हो या उनके परिजन जो है, उनमें बहुत सी हमें भ्रांतियाँ या मतलब मिसअंडरस्टैंडिंग देखने को मिलती है, जैसे सर्जरी नहीं करना चाहिए या इस तरह का कुछ।
जॉइंट रिप्लेसमेंट सर्जरी पहली बात तो खुद ही है कि इसका नाम ही एक तरह से मिसनॉमर है, मतलब थोड़ा सा अनुचित टाइप का नाम है। जॉइंट का रिप्लेसमेंट किया नहीं जाता है। सबसे पहली भ्रांति भी यहीं से डेवलप होती है, लोगों को लगता है कि ये पूरा घुटना हट जाएगा और एक नया घुटना लगा दिया जाएगा। असल में जॉइंट रिसर्फेसिंग सर्जरी है। इसमें अंतर यह है कि आपकी जो हड्डी है, चाहे वो जांघ की हड्डी हो चाहे पैर की हड्डी हो, वही हड्डी रहती है, केवल उसकी बारीक एक या दो मिलीमीटर या तीन मिलीमीटर छः मिलीमीटर उसकी जो परत है उसको छिल के एक नई टोपी लगा दी जाती है। तो सरफेस नया दिया जाता है, जॉइंट आपको नया नहीं दिया जाता। सारी लिगामेंट, सारी मांसपेशियां, सारी हड्डी वही की वही होती है, केवल उस पर एक नई टोपी लगा दी जाती है। क्यों? क्योंकि जो कैप ऊपर वाले ने हमें दी थी, समय के साथ, उम्र के साथ वो कैप घिस चुकी होती है, तो नई एक कैप लगा देने से वो दर्द हमेशा के लिए चला जाता है। ये एक बहुत ही अच्छा परमानेंट सॉल्यूशन है, इसके परिणाम बहुत ही अच्छे हैं अगर यह सर्जरी अनुभवी हाथों के द्वारा की जाए और पेशेंट जो है वो इंस्ट्रक्शंस का सही आ, पालन करें। अब समस्या यह आती है, भ्रांतियाँ ऐसे डेवलप होती हैं कि पहले तो लगता है उनको कि कोई नया घुटना दे दिया जाएगा।
बिल्कुल।
दूसरा ये होता है कि उनको लगता है कि नहीं, मेरे एक पहचान के किसी का जॉइंट रिप्लेसमेंट हुआ था, वो बहुत फेल हुआ, वो सक्सेसफुल नहीं हुआ, इसलिए मेरा भी नहीं होगा। अब इसमें कई फैक्टर पेशेंट रिलेटेड होते हैं, कई सर्जन रिलेटेड होते हैं। पेशेंट रिलेटेड ऐसे फैक्टर्स कि मान लीजिए पेशेंट जो था उसको इन्फेक्शन था, उसने सही तरीके से पालन नहीं किया, या वो बहुत ज़्यादा स्टेज ख़राब हो जाने के बाद जब मांसपेशियां टाइट हो गई तब उसने आया और ऑपरेशन करवाया, तो उसके रिजल्ट कभी-कभी कम होते हैं। उसी तरह से जो सर्जन्स हैं जिनको प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं मिली है, अगर ऐसे किसी सर्जन के द्वारा वो ऑपरेशन होता है तो भी ऐसी संभावना कभी-कभी होती है कि रिजल्ट जितने अच्छे मिलने चाहिए वो नहीं मिलते हैं। परंतु इसका मतलब ये नहीं है पूरे विश्व में जॉइंट रिसर्फेसिंग यानी जॉइंट रिप्लेसमेंट सर्जरी जो है वो बहुत ही ज़्यादा परिणामकारक है, बहुत अच्छा परिणाम देती है। पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा मुक्ति मिलती है अपने दर्द से और वो चल फिर पाते हैं, अपना वजन कम कर पाते हैं, क्योंकि चलने फिरने से फिर उनकी एक्सरसाइज टॉलरेंस बढ़ जाती है।
चालू होती, बराबर।
तो ये भ्रांतियाँ हटा देनी चाहिए। कुछ और भी भ्रांति होती है, जैसे उनको लगता है कॉस्ट, जो रेट है इसका सर्जरी का रेट।
हम्म।
अब असल में जो आ, सरकारी जो सुविधाएं हैं, योजनाएं हैं, उसमें अभी धीरे धीरे जॉइंट रिप्लेसमेंट सर्जरी भी इन्वॉल्व कर ली गई है, तो उसमें तो कई आ, योजनाओं में ये निःशुल्क भी किया जा सकता है। पर अदरवाइज भी अगर हम इसको करने जाते हैं तो इसकी जो कीमत है, इसकी जो कॉस्ट है, वो कई तरीके से कोशिश करके हम लोग कम कर सकते हैं और उसके बाद भी एक अच्छी सर्जरी करके बहुत अच्छे परिणाम हम लाके दे सकते हैं।
लंदन में 2012 में जब ओलंपिक का जो चैंपियन चल रहा था, उस दौरान आप भी वहाँ पर थे, आपने वहाँ पर प्रैक्टिस भी की है, तो क्या मतलब वहाँ पे आपको एक्सपीरियंस आया, क्या अनुभव आया, मतलब वहाँ के जो खिलाड़ी थे उस दौरान, वर्ल्ड के टॉप मोस्ट खिलाड़ी वहाँ थे, तो उस दौरान का मतलब आपका एक्सपीरियंस क्या बताओगे?
हाँ। मैं होमर्टन यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल में काम करता था 2012 में, जो कि सौभाग्य से ओलंपिक का ऑफिशियल एसोसिएटेड हॉस्पिटल था और वहाँ पर एक स्पोर्ट्स मेडिसिन सेंटर भी खोला गया था इसीलिए। तो स्पोर्ट्स जो है विकसित देशों में, खासकर इंग्लैंड में, बहुत ही एक बहुत ही ज़्यादा वेल डेवलप्ड, बहुत ही विकसित एक फील्ड है, जिसमें कि अगर एक खिलाड़ी अपने करियर में बास्केटबॉल प्लेयर या फुटबॉल प्लेयर या रग्बी प्लेयर या क्रिकेट प्लेयर बनना चाहता है तो उसमें एक बहुत बड़ी एक टीम इन्वॉल्व होती है जो उसकी केयर करती है। इसमें डाइटिशियन, साइकोलॉजिस्ट, फिर occupational therapist, sports medicine surgeon, ये सारे लोग मिल के और उनके खुद के कोच जो खिलाड़ी के कोच होते हैं, ये सब मिल के उस खिलाड़ी का करियर खराब ना हो इसकी पूरी पूरी कोशिश करते हैं। और अगर ऐसी कोई इंजरी उसको होती है खिलाड़ी को, तो उसको पूरी देखभाल से, चाहे वो छः महीना लगे चाहे दो साल लगे, उसका करियर फिर से वापस उसे मिले, ऐसा प्रयत्न करते हैं। इस वजह से वहाँ पर जब कभी खेलकूद के दौरान चोट लगती है तो पूरी एक टीम मिल के उसका इलाज करती है। मैं एक ऑर्थोपेडिक सर्जन हूँ तो मैंने उसका जो इलाज है वो एक ऑर्थोपेडिक सर्जन या स्पोर्ट्स सर्जन की तरह से देखा है। बट सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि इतने सारे लोग जब इन्वॉल्व होते हैं, जिसमें फिजियोथेरेपिस्ट होते हैं, डाइटिशियन होते हैं, सब लोग जब अपना अपना रोल प्ले करते हैं तो एज एन ऑर्थोपेडिक सर्जन मुझे बहुत ही रिलीफ और रीअश्योर्ड फील होता है कि ये खिलाड़ी जो है, जो एस्पायर कर रहा है कि एक बहुत बड़ा इंटरनेशनल प्लेयर बनने वाला है, उसको बहुत जल्दी अपनी गोल्स वो अचीव कर लेगा। कंपैरेटिवली हमारे देश में अभी भी ये एक विकसित फील्ड नहीं है।
नहीं है, बिल्कुल।
तो एक सेंटर में जो फिजियोथेरेपिस्ट चाहिए, जो ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट चाहिए, जो डाइटिशियन चाहिए, फिर साइकोथेरेपिस्ट चाहिए, कोच, इन सब की जब तक रेगुलर मीटिंग नहीं होगी उस खिलाड़ी की उस चोट के बारे में, तब तक के उसको उचित इलाज नहीं दिया जा सकता है। दुर्भाग्य से गांव में जो बडिंग स्पोर्ट्स प्लेयर हैं, जो कबड्डी खेलते हैं, जो भाला फेंक खेलते हैं, उन सबको ये सारी सुविधाएं एक वेल ऑर्गेनाइज टीम जो फोकस करके उनके ऊपर ध्यान दे, वो नहीं मिल पाती है।
हम्म।
हम लोग केयर हॉस्पिटल में एक स्पोर्ट्स मेडिसिन सेंटर चलाते हैं, जहां हम पूरी कोशिश करते हैं कि जब कोई ऐसा एथलीट या कोई स्पोर्ट्स पर्सन आता है तो उसको हम, मैं, हमारा साथ में फिजियोथेरेपिस्ट, डाइटिशियन, हम सब मिल के एक डिस्कस करके एक कॉम्प्रहेंसिव समुचित इलाज उसको दे सकें। तो कुछ हद तक वहाँ की प्रैक्टिस को हमने यहाँ फिर से उसको मिमिक करने की, उसको यहाँ के व्यवहार में लाने का हमने ये प्रयत्न किया है, जो प्रयत्न अभी भी चल रहा है और धीरे-धीरे ही डेवलप हो रहा है।
जॉइंट रिप्लेसमेंट एंड आर्थोपेडिक सर्जन Care Hospital से हमारे साथ डॉक्टर धीरज गुप्ता थे। इन्होंने बहुत अच्छी जानकारी हमें साझा की है। साथ ही में विकसित देशों में जिस तरह के ट्रीटमेंट दिया जाता है उसके बारे में भी बहुत अच्छी जानकारी हमें आज उपलब्ध हुई है। बहुत बहुत धन्यवाद सर आपका।
Thank you.
इसी के साथ आज हम यही रुकते हैं। देखते रहिए INBCN NEWS। नमस्कार।